नमस्कार, यो एविन्यूज खवर को संकेत हो, तफाई अहिले एविन्यूज जाट सेवेन मा हुनोंच, मा सुसन रामदाम, प्रारंबमा मूल खवर सामसद हरुली दिये का सुझाब का आधार मा बजेत तर्जुमा गरने अर्थमंत्री पुन को प्रती बद्दता, फईसाको अभाब भंदावनी खर्चो गरना नमसर्दा समस्या सरकार कु साजा कारिक्रम प्रती प्रतिपक्ष्य दल्ले समसद मा उठाए प्रस्न बिह मंत्रे माती चानविन गरनू परने अडान एथावत सरकारली गरिवी घटाउने गरी काम गरने ओली को भनाई स्री मतिलाई सामसद बनाउना नौसके को भंदाई मसाल का महामंत्री सिहा माती कटाक्ष्य पुर्व राजा को लुक प्रियता बाट छुला तलहरू आतियेको राप्रपा अदक्से लिंग्देन को भनाई दर्वार हत्या कांड को जानविन गरेरा तक्त्य तक्त्य बाहिर ल्याउन अच्यता बनी फस्ची मी बायू को प्रबाबली कार्फंड उपत्य का सै धेरी स्थानमा बर्सा जंडई छो महिना पची को बर्साली मदेश का किसान उच्छाहित अभ खवर को सिल्सिला प्रारंबगरों अर्थमंत्री को प्रतिवदता समंदी प्रसंगबाट अर्थमंत्री वर्षमान पुनली विन्योजन विधेक को सिद्धानत र प्राथमिक्ता का समंदमा सामस्धरुली दियेका सुझाब का आधारमा नेती तथा कारिक्रम र वजेट तर्जमा गरने प्रतिवदता जनाये का सन् आजा राष्ट्ये सबावईठक मा आगामी विन्योजन विधेक को सिद्धानत र प्राथमिक्ता मा सामसधरुली उठायको प्रस्णको जवाफ देने क्रम मा उनले सरकारली लगानी अनुसार का प्रतिफल प्राप्त नहुने कारिक्रम तथा योजनालाई खारेज हुआ पुनरसंब्रचना गरी नया मोरल का कारिक्रम ल्याऊने जानकारी दियेका हुन। अर्थमिंत्री फूनली अर्थतंत्र मा केही चुनाउती देखा परेको भंदी उत्पादन देखी उपभोग सम्म र लगानी देखी वेपार सम्म देख्येको सिथिलता हटाउन नितिगत सुधार गरदी आर्थिक रियाकलाप लाई तिब्रता दिने बताए। अर्थमिंत्री पुनली अर्थतंत्र मा देखियेका समस्या र सहकारी लगवित्तर मेटर बताउब्याद समस्या परेको सिथिलता हटाए। प्रमुक प्राथमित्या का साथ समधान गरी ने बताई। हाल बर्दु युवा फलायन को विशे मा सरकार को ध्याना करशन भाय को भंदी। कुरा आयोजनाहरु को स्तुरत सुनिष्चित गरेरा मात्र नया आयोजनाहरु शुरूगरी ने जानकारी दिये। आगामी बर्षको बजिट सोराउं योजनाको सुच अनुरूप पहिलूप बर्षको प्रमुक कारेण्वेन होने बर्ष होने उनको भनाई सा। इसे गरी और्थ मंत्री वर्षमान पूनले सरकार लाई पईसा को अबाब भंदापनी खर्च गर्ने छेमता ब्रिदी गर्ना आवस्चिक रहे को बताये का छन। बदोबार प्रतिनी दी सवाब मा बिनियोजन विधेक माथी सामसदले उठाय का प्रस्ण को जबाफ्ट दे सरकार संग अहिले पर्याप्त मात्रव मा पईसा रहे को बताये का हुन। मंत्री पुनली लगानी गर्ने पर्याप्त पुजी हुदा समेत खर्च गर्ने छेमता मा कमी हुदा बईदस्चिक साहेता समेत खर्च गर्ना न सक्किये को बताये। अहिले हामिलाई पईसा को अबाप होई ना खर्च गर्ने छेमता आमरों पुए ना आजरपनी कमीट मेंट मेंट पर्तिवत्ता बईदस्च रकम पांच खर्वा बंदा बरी छो हमरों बार्शिक बजे पुजीगत तीन खर्वा प्लस सजम्मा तरह हामिलाई बीदेशी पांच खर्वा बंदा बरी रकम रहेको जाना बेदस्च रकम पांच खर्वा बंदा बरी रकम रहेको कारे दिये नई वर्थमान और्थ मंत्री ले सकरात्म कृप मां चुनोटी दिये पनी अभा सरकार ले सहयक जुटाउने भंदा पनी खर्च गर्न आवस्यक रहे को उनको भनाई थियो वीगत मां 22 सायता 20 तकी 25 प्रतिसत खर्च हुने गरेको भायपनी अहीले 7 प्रतिसत मां सिमित रहे को मंत्री पूर्ण को भनाई शा मंत्री पूनले पूजी गत खर्चोगरने विशेमा जन सक्तिलाई आबस्यक दक्षेता बनाऊना सरकारली नौसकी को विशेमा समिक्षा जरुरी रहेको उल्ले करे बिगत मा जस्तो निती तथा कारीक्रम भजेत्र मौदरेक निती फरक फरक भायको टिपनिलाई अभ एकिक्र रुप मा ल्याओने प्रति बदता समेत मंत्री पूनको रहेको ठियो मनायरा चानवीन गर्णुपर ने आफोर को माग यथावत रहेको बताए कि हुन उनले प्रदान मंत्री पुस्पकमल दाहले ग्रिह मंत्री लाई जोगायरा पुलान मत्री बईमानी न घात गरेको बताए सामसद नेवपाने ले ग्रिह मंत्री रवी लामी छाने पटक पटक ग्रिह मंत्री बनना चाहे को भंदई मंत्री लामी छाने माथी कानुनी र नईतिक प्रस्ण रहेको उल्ले करिन प्रति पक्चलाई समसद अबरोद गर्ना चुनू तिदियेको भंदई प्रति पक्चली समसद अबरोद गरे मा सरकार न चलने उनको चेताव वनी शा प्रतिनिदी सबा को सुन्य सबय मा समसामेक विशे मा सामसद अबरोद गरे मा विविन्ना आयोगरु गठन गरने उल्ले करियेको भंदई सहकारी ठगी प्रकरण मा समसद अबरोद गरे मा विविन्ना आयोगरु गठन गर्शु भने को पनी त्या उल्ले करियेको पाईयो सहकारी ठगी को यह उटा समसद अबरोद गठन गर वने रावाद उठाव दा प्रतिनिदी सवास दस्य रूपा विकले CIV प्रमुक्सियाम ग्यमाली लाइ घुष लेंदेन को आरप लागे को भनदई उन लाइ चानविन्न गर्ण मा गरिन ग्यमाली को जन्मा मिति मा समेत विवाद देखिये को भनदई येस मा पनी चानविन्न गर्ण परने उनको भनाईचा सदस्य बेकले चानविन गर्ण परने वेक्तिलाई नहीं, चानविन्न गर्ण निकाय को प्रमुक्स बनाईए को भनदई प्रदानमंत्रि ले येसको जबाब दीन उन पने वताईँ प्रतिनिदी सवासदस्य लेखनात दहाले प्रतिक प्रदेश मा विपन्ना नागरिक अस्पताल खोले रा विपन्ना नागरिक लाई निसुल को उपचार गरना बजेट विवस्ता गरना सरकार्शन गमाग गरे प्रतिनिदी सवासदस्य मीना तामांगली नेपाल का किसान लाई बर्गी करणगरी किसान महित्री निती रा वजेट वनावना सरकार को ध्याना करशन गराई किसान महित्री बजेट निती बनाई सामजीक न्याई सईत सवामुक मारफ़त नवगठित अर्थम मंत्री जुलाई ध्याना करशन गरना चाहांचो अस्त धन्यवाद सुन्य समय मा बोलने अन्या सामसीध हरूले आफनो जिल्ला तथा निर्वाचन छेतर संग संबंधित विशेमा धारणा तथा मा घरू राखेगा थिए राष्टिये सवा अद्दक से नारेन प्रिशाद दहाली सामसीध हरूले दिये का सुजा भरूलाई प्राथमिक्ता का आधारमा कारण्वेन गरना सरकारलाई निर्देशन दिये का सन आजको राष्टिये सवा बैठक मा उनले राष्टि निकुंजा बन्ने जन्तु आरच्छेर मदेवर्ती छेतर मा मानव्र बन्ने जन्तु बिशको दोंदक अवस्ता अध्यन प्राथिवेदन दिये का सुजा भरूलाई प्राथमिक्ता का आधारमा कारण्वेन गरना निर् आजको राष्टिये निकुंजा बन्ने जन्तु आरच्छेर मदेवर्ती छेतर मा मानव्र बन्ने जन्तु बिशको दोंदक अवस्ता अध्यन प्राथिवेदन दिये का सुजा भरूलाई प्राथमिक्ता का आधारमा कारण्वेन गरना नेपाल सरकार लाई निर्देशन गर ये सगी प्रति विदन माथी को चल्फल मा सामसधरूली उठाय का प्रस्ण को बन्त था बातवन मंत्री नवल की सोर सोडीले मदेवर्ती छेतर को भुवागलाई सार्बजनिक्र नीजी मा बिवाजन गरन लागिये को जान कारी दिये निकुन जा आरच्छि कारे ले भंदा इस्थानिय तोर्फबात नियमन हुने गरी विवस्तागरी ने उनको भुवागलाई थियो मध्यवर्ति को सार्निक जग्या रा मध्यवर्ति को निजी जग्या गरी तीन प्रकार मा विवाजन गरने गरी ब्यवस्ता हुदेई छा। आपू को बस्ती इस्तांतरन गरनु परने आवस्तेक्ता अउलाये का थिये। मानब्र बन्ने जन्तु दोंदको कारण स्रिजित समस्या को दिर्ग कालीन समस्या खजुनु परने प्रति बेदन ले अउलाये को छा। गरीवी सुन्या मा जहारने सरकार को योज नाहुने बताये का हुन। अधक से ओली ले चीन ले गरीवी सुन्या मा जहारे को द्रिष्टान तफेस गर दई आपूरू ले पनी तिस्ते अनुसार काम गरने बताये। अगिले सरकार जस्तो दुई बर्षमा तीन परतिशत गरीवी बढ़ाउने ओने शरकार मा आमें उनु नु नु को के अरता हुने। अहीले दुई बर्षा मां हमिले सरकार छोड़े को दुई अड़ाई बर्षा मां तीन पर्थिशत निरपेक्षे गरिवी को रेखा मुने हमिले शत्र पर्थिशत मां जा रहे गा थियों फरक प्रसंगमा अद्धक्षे वलीले नेकपा मसाल का महामंत्री महन विक्रम सिहा पतन भाय को टिप्पणी गरे अद्धक्षे ओलीले श्रिमाती पौडे ले पाद नफावने देखे बचे रोईक्षे वलीले श्रिमाती पौडेले पाद नफावने देखे बचे पराई गर्न लागे का सिहां केका लागी जीवन भर कम्निष्ट भाय का रहे चन भन्ने कुरापनी फर्दा फास भाय को दावी गरे सिहां निरास रहतोत चाई भाय पची के टिपना पाइन छा भने रा कंग्रेस को पची लागे को आरोप उनको छा राष्टिय प्रजातंत्र पाट्रिक अद्दक्से राजिंद्र लिंग्देन ले राज दर्बार हत्या कांड को छानबिन गरे रा सत्य तत्य बाहिर ले आउना ठुला दलहरूलाई चुनोवती दिएकासन आजा विर्गंज मा आयोजित पत्रकार सम्मिलन मा अद्दक्से लिंग्देन ले पुर्बर आजा ग्यानेंद्र सहा को लोग प्रियता बाट अतालिये रा ठुला दलहरूली दर्बार हत्या कांड मा पुर्बर आजालाई मुश्ने गरे को बताएका हुन अद्दक्से लिंग्देन ले बारम बार दर्बार हत्या कांड संग जोडे रा पुर्बर आजालाई धमक्याउनी रा बदनाम गर्न खोजनी हरुमा, हिम्मत भाई चानमीन आयो गठन गरिरा, सत्य तत्य शार्वजनी गर्न उनली चुरातुनी। अधक्से लिंग्देन लिए दर्वार हत्या कांड़ा मा पुर्वराजा दोसी नहीं थिये भने, दर्वार हत्या कांड़ा पची सत्तामा पुग्ने दल रा नेता हरुले किना चानवीन नगरे को भंदई प्रस्न समेद गरे, उनली गड़तंत्र र संगियता को खारे जी, रा अधक्से निर्वाचित प्रदानमंत्री लगायत के एजेंड आलियर अहिली राप्रपा जनता को बीच मा आयको जानकारी समेद दिये, राप्रपा का ये मुद्दा को पक्से मा जनता को समर्थन पनी प्राप्त भहिरे को दाबी उनको छा। पत था गोप नियता को सफ़त ग्रहण गरेगा हुन। शरह कोश्यवा सुबीदा दिनेगरी काम गरने बताए। राजनितिवाटा सिछालाई टाडा राकने उद्धिस्ते राके को उनको भनाई थियो। नेपाल समाजबादी पार्टी का समयोजक डॉक्टर बाबुराम भट्राईली आफोर को पार्टी नेकपा मावबादी किंद्र संग एकता गरने भनी ब्रहंपुन प्रचार वाजी गरिये को बताए का सन। आज पार्टी किंद्रिये कारेले मा पत्रकार सम्मिल्यन गर्दी समयोजक भट्राईली पार्टी का कही बेक्तिहरू मावबादी किंद्र मा प्रवेश्कन लागे को भईपनी पार्टी एकता नहुने वताए का हुन। सम्योजक भट्वाईली आफनो पक्षिमा केंद्रिय समितिको 70 प्रतिसत्र केंद्रिय कारेकारिणी समितिको दुईती हाई संख्या रहेको दाबी गरे सम्योजक भट्वाईली आफ हुरू पुरानो पार्टी संख सहकारे गरना तयार रहे पनी उनी हुरू संख मिसीने कुनेई मनसाय न रहे को इस्पस्ट पारे नेपाल समाजवादी पार्टी आफनो सिंगो अभियान लाई छोडे रा माववादी खिंद्रसग एकता नगरने उनको भनाई थियो सबई उच्च पदस्थ को चानविंद्र कारबाई सम्मा गरना सकने गरी सकति साली जनलोकपाल गठन गरे रा ब्राष्टचारी माथी कारवाई गरनो पर्ने नेता भर्त राई को भनाई छो कंग्रेस सरकार मा भाये को बेला मा कंग्रेस ब्रस्टचारी भन्ने रा कंग्रेस ब्रस्टचारी भन्ने प्रविर्ति रहे को उनको भनाय थी हो खबर को सिलसिला अजहे जारी सा हमी संगे रहनों होला अब बाकी खबर पस्चिमी बायू रा इस्थानिय बायू को प्रबाब का कारण आज देश पर को मोसम वदरी भाई को छा जसकारण कारण पतेका सैत बागमती मदेश रा कोशी प्रदिस का कही इस्थान मा अलका देखी मध्यम वर्षा भही रहे को छा यो प्रबाब पुर्भी नेपाल मा बड़ी रा पस्चिम मा कौम रहे को छा मोसम बिज्यान विभाग अंतरगत को जलत था मोसम पुर्भानुमान महा साखा का अनुसार आज दिन भर नई देश को पुर्भी भागमा अलका देखी मध्यम वर्षा को संभाव बना रहे को छा काटफंडों मा बिहिवार पनी सिट फुट बर्षा होने संभाव बना रहे को मोसम बिभाग ले जनाएको छा गंडगी प्रदिस देखी पुर्भमा बिहिवार पनी बर्षा को संभाव बना छा गंडगी देखी फस्सिम को भुवाग मा भने तुलोनात्मक रुप मा कौम बदली शा, बदली पनी पहाडी छेतर मा बडी रा तराई छेतर मा कौम शा, बदली रा वर्षा भाय का इस्तान मा जाड़ो महसुस भाय को शा, फरसी देखी मात्रा मोसम मा सुधार हुदेई, खुषी भाय का जा, लामो खड़ेरी का कारण बाली नाली शुक्दय गय का बेला वहे को यो बर्षा ले, बाली नाली सप्रने भंदै कि खुषी भाय का हुनी, सब भंदा वडी तरकारी बाली लाई, फाइदा पुग ने आंफ का टहर लगाय तराईमा फलनी, मोसमी फलफ नेपाल मा भुकमप बाड़ी पईरोर खड़ेरी जस्ता प्रकुबाटर बीगत 40 वर्षा अर्थात सन्द 29 सी 2020 सम्बमा साथ और्व अमेरिकी डलर बरावर को छेती भाय को प्रतिवेदन सार्वजनिक भाय को छा समीक्त रास्थ संगिय विकास कारिक्रम नेपाल इवैनडीफी ली तैयार पारेको नेपाल सम्बंधी प्रतिवेदन अर्थम मंत्रालिका राजस्तु सचिप डक्टर रामप्रसाद घिमिरिली सार्वजनिक गरे काहुं कारिक्रमा इवेन डिफी का आवस्य प्रतिनी दी आया सानी मेडांगा गोडा लावेली बीमार बेतिय जोखिम नियोनी करण मा जोड़ दिये प्रति विदन ले प्रको फरुली देशको आर्थिक उत्थान सिल्ता विकास करने छेमतामा असर पारेको अनुशन्दान ले देखाये को छा विपद उद्धार्त था प्रति कार्य का लागी निपाल सरकार ले गएको आठ वर्षमा पचास और्व खर्च गरी सगे को छा हर्च को यो तथ्यांकले दिर्ग कालिन डुप मा आर्थिक द्रिश्टिकों ले दिगो नहोने रा जोखिम हस्तान्तन समाधान समेंत्र को माग रहेको तथ्यांकले देखाये को छा प्रतिविदन ले जलवायू परिवर्तन वाट सबे भंदा बड़ी प्रबाबित दोस दिस्त मदे नेपाल एक रहेको रा नेपाल बाड़ी पहिरो भुकम पर खड़ेरी को उच्च जोखिम मा रहेको उल्लेक करेको छा सहकारी बाट ठगिये का पिड़ीत एक हो देई सहकारी मा राखे को बचत सरकार ले फिरता गरी दिनुपने माग राख दे उनिह हरूले राजधानी केंडरीत आंदुलन मा उतरिये काचन वचत करता फिरी थरुले सहकारी हरुले फिरवता नगरे को सर्व साधन को वचत रकम फिरता का लागी इस्थानिय तह देखी केंद्र सरकार सम्बले चासु नदी को गुनासो गर्दै आंदोलोन कर्दै काटफंडों तीन कुने मा धर ना मा बसेificaciónहुँन सहकारी को बचत फिर्ता का लागी राज्ये का सबी निकाय धाउंदा कतई पनी सुनुवाई नभाई पछी समिक्त रूपमा शड़क आंदुलन माउनु परेको पिरित को भनाई छा सहकारी विवाग परिशर मा आंदुलन थाले का वचत करता हरूले रकम फिर्ता नफाय सम्मा आंदुलन नरोकने चितावनी दिये गाशन सहकारी पिरिद वाड़े सरकारले गठन गरेको समिती को सुजाब साइत को प्रतिविदन गतभधो 25 कते प्रदानमत्री पुस्पकमल दहाल को हात मा परेको थियो प्रतिविदन भुजे का उनले सुजाब अनुसार कारेमेन मा आफु प्रतिवद रहे को बताय का थि तर सुप्रतिवदता अनुसार चैत्र सम्म रकम फिर्ता प्रक्रिया अगी नबड़े पची फिरीत पुनहा आंदोलीत भाय का हुन। अर्गक हाची को पोखरा थोकमा बन्ने जन्तुबाट खेती वाली जोगाउन क्रिशक हरुलाई भोटे कुकुर बितरन गरियेको छा। भोटे कुकुर पाय बची खुशी भाय काशन। यो कारिक्रम प्रबाबकारी हुने अप्यक्स्या गरियेको छा। ससस्त्र प्रहरी बल्ले सिमा छेत्र का बासिंदा को समस्यार गुनासा सुन्नको लागी समिक्त सिमा पईदल यात्रा शुरु गरेको छा। सिमा बासि संग ससस्त्र प्रहरी नामक अभियान अंतरगत उक्त यात्रा मा शुरुच्या कर्मीर जनब प्रतिनिदी हरुले सिमा का बासिंदा संग प्रतक्सय अंतर क्रिया गर्नेशन। भारत संग सिमा जोडिये को छेत्र लाई चार भागमा विवाजन गरेरा शुरु भायको समिक्त सिमा पईदल यात्रा चैत्र मैना भरी संचालन होने सा। अंतर सुमदूर बनावने रभाविस्यमा बीगत्मा जास्ता गलक गट्ना अरू गट्ना नदीने खाल को मुख उद्धेशे लिए रसीमा शुराच्याला अजसुद्रिर बनावने मुख उद्धेशे लिए गरिये गयो कारेकम को शुरुआत भायको खासकरी सीमा बाशी संगा सहत्र पहरी कारेकम को बोडर वाक गरी अउपतारिक शुरुआत भायको अन्रोद गरना चान्जू इसको मुख उद्धेशे माने कुई यहां का जन्ता अरू संगा आमरो कुराहरू पने राखने जन्ता के कुराहर पने शुरुने राखने राखने राखन आरू समया के वारे वारे स्वाधान बाशी अभाणे रूरू सयुकराहर लाँ आर्ण सयुक्तुमा यहां निकाय का प्रम्खरू स्वम्रिक्त सिमा पईदल यात्रा मार्फत सिमा छेत्र मा आयरा समस्या को बारे मा जानकारी लिएको मा इस्थानियले पनी खुशी प्रकट गरेका सा। जहापा मा बाहुन डांगी देखी गवरी गण सम्मा एक से चोवालिस किलोमेटर लामो सिमा छेत्र छेत्र हरेक किलोमेटर छेत्र मा ससस्त्र प्रहरीले सुरच्या पोस्ट राखेर सिमा को निगरानी गरी रहेको छा। जहापा मा भारत संग सिमा जोडिये का 21 उठा उडामा सिमा सहजी करण समेती समेत गठन भायको छा। कोशिव प्रदेश सरकार ले हतुआ गडी का आगलागी पिडित लाई 2 लाख रुपयां आर्थिक सहयोग गरेको छा। चैत्र तीन गते हतुआ गडी गाउपाले का साथ पातले पाने मा अगलागी मा परिम्रितु भायका तीन बाल बालिका का परिवार लाई प्रती परिवार एक लाख खदर ले 2 लाख रुपयां आर्थिक सहयोग गरेको हो। जिल्ला प्रसाशन कारे ले मारफत राहत हस्तांतर्ण गरने भायपनी फिरित परिवार लाई छीटोरा सहज तरीकाले राहत पुगोष भन्ने उद्धे से ले गहरमें आयरा राहत बितर्ण गरेको कोशी प्रदिस का मुख्य मंत्रिक के दारकार के लिए बताए। कर दोने कोशी घर कोशी पुग पर लाई भन्ने में, आए भर फिर घर हमारा राहत है कोशी का मुख्य के ले ले गोई देवार में आइ। तरह भरम डालाई छाई स्वर्कार चे अम्रेटार। आग लागी मा परी प्रती परिवार एक बोरा चामल र तेल सोय गरेक आशन। सम्भावित बन डड़ेलो नियंतन को लागी डिविजन बन कारेले परबतली पुर्वत यारी थाले कोछा। सम्भावित बनिल्ड़ेलो नियुए से घज़ा परिवारी खशन। सम्भावित हीत बन ड़न ड़ाउनीत। कारागे माई जर्केर एग अए फचा आगलें तिस्तरी तो पर कोस्त खिशिमुग आगधेू आगदि नभुजिरा ते कमांडर अगटियो आगड़ी अधिय अश्तर हमाजान। जुप्ति बुद्धि गल बहुत या उपल कौन बहुत वे सिर्फ शुमाषर ओते काम करना पर्ष अच्छा अच्छा याट भुरो शामानी उना मिचाख ना ना रड़ ने लेकिनी अगा विए अगुछ इनी उच्छा अगोर तीन आप यावाजुली ते बार गाम ने अग्टीज़ वाज में आपक्षा नंगा पर शुमाई ने भ सामुदाइक बन भाहिको परवत्मा अधिकांक से इस्तानमा पाहाडी भुगल भाहिकोरा आगलागी भाहिपसी पुग्न यातियात इंदन को समस्या होने गरेको सहवागी बन अधिकृत को भनाई छा परवत्मा परियाफ्त यातियात को सहदन नहुनु इंदन नहुनु रा आत्मा सुरेच्या को उपकरन नहुदा पनी ततकाल बन डड़ेले को उदार होना नौसके को सुरेच्या कर्मी को भनाई छा परवत्मा महासिला विहादीर फलेवामा धेरे बन डड़ेलो का कारण जलने गरेगा छा उच्छ अदालत पोखरा वागलुं इजलास ली न्याएमा बाईए पहुँच बिशे मा कारिक्रम गरेड़ा न्याए कानूनी सिछ्या दिना शुरुवात गरेगो छा वागलों को एक मात्र कानुन भी से अध्यापन होने आदर्स विद्यामंदिर विद्याले मा एक कारीक्रम गरेरा कानुन का समसामेक भी से मा जानकारी दिना शुरू गरिये को हो। विद्यामंदिर विद्यामंदिर विद्याले मा जानकारी दिना शुरू गरिये को हो। विद्यामंदिर विद्याले मा जानकारी दिना शुरू गरिये को हो। विद्यामंदिर विद्याले मा जानकारी दिना शुरू गरिये को हो। अधालत मा अनावस्तिक दुखा पाऊने गरे को कानूनी बेवसाईले महंगो शुरू कलीने गरे को गुनासो गरिका थी। अब को पालू एविन्यूजाट विजनेस। नीवर्थमान अर्थमंत्री डॉक्टर प्रकासरन महतली ठुलू आकार को बजेट ल्यामदा दिर्गेकालीन दाइक तुस रिजनाली अर्थमंत्री बर्षमान पुनली टावको मा हात राखनू पर ने अवस्ताऊने दावी गरे काचन। आज़ा प्रतिनिती सबावई ठकमा आगामी आर्थिक वर्षा 2021-82 का लागी बिन्योजन विधेक को सिद्धान तर प्राथमिक्ता को सम्मंदा मा भाय को चल्फल मा भागली दे उनली येस्तो दावी गरे काहुन। बर्तमान गठवन्दन सरकार ले 21 खर्बको बजेट लियाऊने तयारी गरे को भंदै असंतुष्टी जनावदै डक्टर महतली दिर्गकालीन दाईतो स्रीजनार गोशना प्रतिको विलामा अर्थमंत्री ले ठावको मा हाथ राखनू परने स्थितियाऊने बताए। कॉंग्रेज सामसद समेत रायका डक्टर महतली आफू अर्थमंत्री भायर सरकार मा बसदा एकल अब्वे द्रिष्टी कोंड ले रा अर्थतंत्र लाई सुधार गर्ने काम लाई प्राथमिक्ता दियरा काम गरे को दाविगरे। बजेट लाई थेती मा ल्याउना नसकनी हो भने जहन ठूलो अप्ठ्यारों मा देश जाने उनको चेता अबुनी छा। 20 खर्व को बजेट बनाऊना सरकार लागे को भन्दई सुने को भन्दई सरकार ले सके 20 खर्व मात्रे नभई 30 खर्व ल्याउंदा पनी फरक न परने तरक कारेण मेंन मा समस्या हुने डक्टर महत को भनाई सा। आर्थिक वर्ष 2018-82 का लागी बिन्योजन विधेक को सिद्धांतर प्राथमित्या को सम्वंदमा प्रतिनदी सभामा सामस्य धरूले सुझाब दिने क्रम आज़पनी जारी रहु। आज़को छलफल मा भागली देई नेपाली कंग्रेस का सामस्य उधर समस्यर जबराली सहकारी प्रकरण को निस्पक्छे चानवी नगरे सम्मा अर्थतंत्र चलाये मान हुना अफ्ट्यार उपर ने बताये। अर्थतंत्र माथी आमरो सहकारी सिस्टम माथी अईले जनता को भर उडेको छा रविशेस गरेरा वहां अरुको बनाई के छा बनी ठूल मांचे ले जे गरे पनी हुनी साना मांचे पिडामा पर नी रमा आग्रागर्ण चान्चु मेरा पाती का साथी अरुले पनी बोली सक यो साकारी मां केभो भनेरा निश्पक्छा चान्वी नगरे सम्म यो अर्थतंत्र चलाये मां हुनव अफ्ठार होन्छा नेगपा एमाले का सामसच हविलाल विश्वकर्माले निर्वाचन चेत्र रड़नेतिक सडक आयो जनालाई आगामी आर्थिक बर्षको बजेट मां समेटनू परने बताए तराई मदेस सम्रेदी कारिक्रम लाई थब प्रभाबकारी बनावनू परने मां उनको जोड़ छा शीमावर्ती छेत्र का जनता हरू तेसमापनी दलित जनता हरू शुरक्षित आवाच को कारण ले अशुरक्षित बायको उस्थिति मां यो शुरक्षित आवाच कारिक्रम ले ती जनता हरू लाई धरे लावानुवित बनाए को थियो तर तेसले निरंतरता पायना मां आग प्रवाव कारी हुने जंगले शुरक्षित आवाशकारी क्रम लाई अगारी बडाउनू पर दश्टा जनता समाजवादी पार्टी नेपाल का प्रमुक्स सचेतक प्रदीप यादबली किसानलाए मलको अवाव हुना नदीने योजना क्येसा भनी सरकार लाई प्रस्नगरी आस वे भन्दा ठूलो समस्या को रूप मा रहे को राशनिक मलको अवाब हुना नदी ने इस पश्ट योजन आले आउना उनको मागशा आफ्लेश मागशा नदी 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 पैसा लेड़ा घुमी राऊंच तरह खाज पाऊंदेना नेक पा किकरित समाजवादी का सामसत प्रकाह ज्वालाली आगामी आर्थिक वर्सको बजेट निर्मारमा सामसत को भरोसा गरना और्थमंत्री बर्समान पूनलाई आगरह गरी यह जोना निर्मारमा पनी सामसी धर को सुजाब संब्धन गरना परने उनको भनाई सा नेपाल मजदुर की सानफ वाटी का सामसत प्रेम सुवाली सत्तारुड गठवंदन ले सारबजनी गरेको निवनतम नितिगत प्राथमिक्तार साजा संकल्प नामक निवनतम साजा कारिकरम कागज को खोष्टा जसते भायकोटि पनी गरे साम्सित डक्टर अम्रेश कुमार सिहले आगामी वर्षक बजेट लाई बाहु बली विनियोजन बिदेग राखन सुझाब दिये उध्योग नेती अभावर जटिल आर्थिक अवस्ताले बुटोल अउधोगिक छेतर का उध्यगरू प्रभावित भाय काशन कच्चा अपदार्थ को मुल्य भंदा, भारते रेडिमेट सामन आउदा नेपाली उध्योग वाटो उत्पादित बस्तु प्रभावित ने गरेका हुन भारते उध्योग संगा प्रतिसपर्दागरावन नौसके बसी कतिपवए उध्योग ले कामदार समेत कटवुती करेका साल प्रतिसपर्दागरन आई हुच्चा, अब्रो कि अध्योग अगराऊ नीज लेवर कार्श हैं, बडिमें पर्दाय, अपर्तिसपर्दागरन आउदागरावन क्या गरन संगा हुन उध्योग विस्तार गरना जग्गा को कमी बैंको चरको ब्याजले चाल उपजी को अभावर आर्थिक मंदिले उध्योग चलायमान होना नौसके को बुटोल अउधोग इक्षेत्र वेवस्तापन लिमिटेट को भनाईशा उध्योग चलाए ऊवस्तामा रहेका चार वर्टा उध्योग बंधर निर्माड अवस्तामा रहेका च्छनौ उध्योग औरिक्षेत्र fråखन मा उध्योग रहेको मां हाल 368 उध्योग संचालन मां रहेकाशन। उध्योग मां मंदिको आशर परदा 40% उद्पादन कम भायेकोचा बने 50% कामदार विस्तापित भायेकाशन। अव कुपालो क्रिसी खवर। दुगदविकास समस्तान डीडीसी ले सिहहदरवार भित्र सहुलियत विक्री केंदर इस्तापना गरेकोचा। आज़ा सिहहदरवार परिशर मां मुख्यससिप वरक्र ववयकुंठण塹 अर्यालें सहुलियत विक्री केंदर को शुभारंब ग रहेका हूँन। पचिल्लो समय दुग्दर जन्य वस्तोहरू विक्रीमा आये को कमिलाई सिहा दर्वार को सहुलियत केंद्राली थाप सहयोग पुग्ने क्रिश्ची मंत्रालाई को अपेक्षिया शार। पुग्दर जन्य वस्तोहरू विक्रीमा आये को अपेक्षिया शार। पुग्दर जन्य वस्तोहरू विक्रीमा आये को अपेक्षिया शार। गुल्मी को चंद्रकोट गाउपाली का मा मकई खेती को लागी उन्नत प्रविदी को प्रियोग गरी क्रिश्चा खरूलाई मकई खेती गरने तरीका सिकाएको छा। प्रदानमंत्री कृष्चिया आदूनिगी करण प्रियोजना चंद्रकोट गाउपाली का छांतर गत रहेको मजुँआमा क्रिस्तक लाई मेसीन बाट कसरी मकई लगाऊने भनेरा जानकारे दिना को लागी उन्नत प्रविदी को प्रविदी को प्रदसन गरी एको हो। मकई को हाईब्रीड व्यू मेशिन बाट लाइन मा लगाउदा हुने चंदरकोट गाउपालिका का अद्दक से इवराज खत्री बताऊँछन इस्तानिय सहकारी मारफत जिल्लाको मोशिकोट नगरपालिका सत्यवती गाउपालिका रचंदरकोट गाउपालिका मा फ्रती 55 वल्र मेसिनरी प्रव्यविदी मां क्रिस्य खरूलाई सहयो गर्दे आयेको छा, उन्नत प्रव्यविदी को प्रव्यवाट परती एक रोपनी जग्या मां 350 किलो मकई फलाउना सकने अनुसंद्नानले देखायेको छा, गुल्मे मां 22,000 भंदा बड़ी छेत्रफल मां मकई खेत खबर को सिल्सिला अजही जारी छा, हमी संगे रहन होला, अब कुपालू एविन्यूजाट स्पोर्स निपाल क्रिकेट संग्यानली आईलाइन एसंगग हरेलू मैदानमा हुने टी ट्वेंटी स्रिंखला का लागी टोली घोसनागरे को सा क्यानली आज रोहित कुमार पोडिल कोखपतानी मां 15 सदस्य टोली घोसनागरे को हो रोहित संगई, आसिफ सेख, कुशल भूर्तिल, कुशल मल्ल, अनील सहा, गुलशन कुमार जह, देफेंदर सिहां अईरी, ललित नारेन राजबंग्सीर, सुमपाल कामी समेट एकाशन इसते ही कौरण के सी, प्रतिष जिसी, अविनास भोहरा, आकास चंद, संधीव जोरार, विवेक यादपवनी टीम मां परेगाशन निपाल ली, ICC T20 विशुकव को तयारी सुरूप, आइरलाइन ए स्रिंखला खिलना लागे को हो किर्थी पुरीष ती 3-वी क्रिकेट माईदान मा होने स्रिंखला मा सेनियर टोली ली आईरलाइन ए संगा चाहित्र एगारर, वारगती T20 खिलने सा तिस बसी एही टोली वहारत मा गईरा खिलने सा भारत मा यो टोली ली बरोडार, गुजरात संगा चार T20 खिलने सा सेनियर ट्रोली ले भारतमा खेली रमधा नेपाल एली आयरलाइन सग पंदर सोरा रा अठार गती तीन खेल को एक दिबस्तिय खेल खेल खेलने ताली काराईको चा तेस पची एक दिवश्ची स्रिंखला होने चा, पईलो खेल चाहितर एक काईस मह होने चा, दोसरों खेल चाहितर तेईस रांतीम खेल 25 कते होने क्यानली जनाएको साँ अब को पालू खास-खास खबर जोसरों खास-खास नेकप़ा एककरिट समाजवादीली गण्डगी प्रदिश का मंत्र दीपक मनायगेलाई इस्पष्टी करन सोधने भाय कोछा एकिक्रित समाजबादी में प्रविश करे का मनागे पाटी त्याक गरीरा मंत्री बनेपची प्रदिस कमिटी लाई इस्पष्टी करण सोधना निर्देशन दिये कोशा पुर्वी नवल प्रासी को मध्यविंदु नगरपाली का 11 कुर्थर इस्तित भीत्री सड़ा खंडमा आटो रिक्सा पल्टीदा एक जनाको म्रितु भायकोशा दुर्गटनामा परी अन्य दुई जना घायते भायको प्रहरीली जनाईकोशा मृती हुने मा मध्यविंदु नगरपाली का 12 का भूपलाल अर्याल रहकासन आटो चालक लाई आवस्टे को नुशंदान को लाजित प्रहरीली नियंत वर्माली एकोशा रास्ट्य सबा कारे वेवस्ता परामर से समीति का लाजि साथ जना को नाम मनोनाईन भायकोशा रास्ट्य सबा को आज़क वईठक मा अद्दक से नारेन प्रसाद दहाले आनंद प्रसाद ढूंगाना गोपी बहादूर सारकी आउच्छामी तुल प्रसाद विश्व कर्मा भगवती ने उपाने मदन कुमारी सहा मोहमद खालीद सेखर कुमार सिहलाई रास्ट्य सबा कारे वेबस्ता परामर से समीति मा मनोनाईन गरना प्रस्ताप गरे का हूँ अनुगमंत था मुल्यांकन विदिक 2006 तरलाई प्रतिनित दी सबाबाट भगव को समसुदन स्वीकार से इत्पुनाँ पारिद गरियोस भन्य प्रस्ताप सर्वस सम्मतिले पारिद भगव को सा आज है को राष्टी सबाबा भगव बैठक ले प्रस्ताप पारिद गरे को हो राष्टी सबाबा नेपाली कॉंगरिस का सामसद जी जंग बसनेती प्रदानमंत्री पुस्पकमल दाहले देशर जनतालाई फुटवल ठाने को आरुप लगाय का संग राष्टी सबाब को बैठक मा उनली प्रदानमंत्री ले आफुलाई स्ट्राइकर ठाने रहा उतल पुथर गरने लगायत का अभिवेक्ती दिने को भंदई आपती समय जनाए काहुन बसनेती उपप्रदान तथा विह मंत्री रभी लामी छानेले एपाली कॉंग्रिस लाई 9 मिनिट 18 सेकेंड मा पाठ सिकाओने अभिवेक्ती दिये को भंदई कॉंग्रिस पाठ सिकन तयार रहे को पनी बताए रास्टिय प्रजातंत्र पार्टी की सामसद बिना लामाली और्थ मंत्री बर्शमान पुन प्रती आपती जनाए की छन सामसद लामाली और्थ मंत्री पुन ली राप्रपा माथी बिवेद कारी निती राखेर बाहिर अगए को आरप समेट लगाए परधान्त था पररास्ट मंत्री नारनकाजी स्तिष्ट चीनमा हरेक वर्श हूँद आई को बौआओ फोर्मफर एसिया माँ नेपाली तुली को नेट्टू तो गरदयि साहा बागीत जनाए जनाए भाईकाशन उपपरदानमंत्री स्रिष्ट को पररास्ट्र मंत्राले समाले बची योने पईलो बिजेस प्रहमर हुने सा कारिक्रम चैत्र 13 देखी स्वर सम्मा हुगे इसा परसाका प्रहरी प्रहरी उपरिच्च कुमोद भूगे लिग सांती सुड़े चार अमन चैन काईम मा कुने किसिम का सम्जोग था नहुने बताए का सन्द आज विर्गांज मा पत्रकार्शंगर कुरागर्दी उन्लियो सर्वसाधन लाई सेवा पाउन अपने सास्तिक पर ने आश्वा संदे काहुन कानुन बेपरित गयरा खुने पनी प्रहरी कर्मचारीले काम गरे मां कारभाहिगर ने चेतावनी समेट उन्हेर ले दिये सशस्त्र प्रहरीले सब्तकोसी नदीमा डुंगामा लईजादे गरेको एक से चोंशुठी किलो गाजा मधिरातमा बरामद गरेको छा सुन्शरीको बरहाचेत्र नगरबाले का एक इस्तित सब्तकोसी नदीको किनार बाट गाजा बरामद गरेको हो ससस्त्र प्रोरीले फागुन एक गती देखी हाल सम्मा एक एम्बूलेन साइथ पांसे चोंसुठी किलो गाजा बरामद गरेगोशा फांस्थर कु फिदिम नगरपालीकालाई पुन खोप सुनिचित ता घोशना गरीगोशा अवकु पालू एविन्यू जाट मोसम गता 24 घंटा देखी मदिश प्रदिस का थोरे इस्तान मा मेग गरजन चट्यांक साइथ छिटपूर देखी हलका वर्षात था कोशी प्रदिस कोच्च पहारिक था हिमाली भुबाग का एक दोई इस्तान मा चट्यांक साइथ छिटपूर देखी हलका हिमपात भहरेकोशा आज़ा काटफन डोपते काको अधिकतम तापक्रम 28 डिग्री सेलसियस रणी उनतम तापक्रम 13 डिग्री सेलसियस मापन गरिये को छा आज़ा देश हर को मौसम कोस्तो राय होता है रहों देश का विविन निस्तान को मौसमी अबस्ता अहिले लाई ख़बर को क्रम 13 एविनियूज खबर का इस तई अन्य ब्रिस्तित खबर को लागी www.evenews.tv लगन गरना सक्नू होनेशा साथे एविनियूज को अन्य खबर हरू, एविनियूज खबर का सामाजिक संजाल हरू मापन नहेर नारा सुनना सक्नू होनेशा खबर बेत रको खबर को लागी हर दे रहनों होला, एविनियूज खबर नमस्कार